हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है फिर से आपका हमारे चैनल पे। हम आपको बेसिक क्लास इंग्लिश की दे रहे थे। ये आपकी है फाउंडेशन की क्लासेस है, फाउंडेशन कोर्स है। इससे पहले हम आपको नाउन, प्रोनाउन, एडवर्ब, एडजेक्टिव के विषय में बता चुके हैं। अब नंबर है प्रीपोजिशन का। प्रीपोजिशन की आपको हम डेफिनेशन है और इसके विषय में और बताएँगे, इस पर आधारित एक्सरसाइज करवाएँगे। चलिए देख शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। और चलिए हम इसको पढ़ते हैं, ठीक। प्रीपोजिशन, ठीक, और इस पर आधारित वाक्य भी करेंगे। तो क्या है ये है कि प्रीपोजिशंस क्या है, व्हाट इज प्रीपोजिशन, इसकी डेफिनेशन क्या है। The word preposition is a word और a group that is placed before a noun और प्रोनाउन। जैसा कि आप देख रहे हैं कि प्रीपोजिशन एक ऐसा शब्द है जो नाउन या प्रोनाउन से पहले लगता है। क्या दिखाने के लिए? टू इंडिकेट डायरेक्शन। जो प्रीपोजिशन शब्द होता है ये क्या दिखाता है? डायरेक्शन, दिशा को दिखाएगा। और क्या दिखाता है? मेथड, तरीके को बताएगा, और प्लेस, स्थान के बारे में बताएगा, ठीक। तो तीन चीज़ें बताई गई प्रीपोजिशन के विषय में, दिशा बताएगा, तरीका बताएगा और स्थान पता चलता है, ठीक। इन अदर वर्ड्स, चलिए इसको एक और माध्यम से आप समझ सकते हैं प्रीपोजिशन परिभाषा क्या है। द नाउन और pronoun is shown to have a kind to relate regards to something else with the help of a preposition. एक नाउन का या प्रोनाउन का संबंध दूसरे नाउन या प्रोनाउन से जोड़ने वाला शब्द क्या है? प्रीपोजिशन है, ठीक। तो प्री, जैसे आप प्रीफिक्स इसमें लगा भी है प्री, ठीक, प्री, तो क्या है, जो उदाहरण भी देख लेंगे हम लोग। द प्रीपोजिशन में join one noun to another. जैसा आपने हमने आपको भी बताया कि प्रीपोजिशन एक नाउन को दूसरे नाउन से जोड़ता है। देखिए क्या है इसमें, इस जैसे छोटे से उदाहरण के माध्यम से समझिए इसको। Sheena was in the kitchen, Sheena kitchen में थी। तो शीना शब्द क्या है? नाउन है। और ये किचन शब्द क्या है? ये भी नाउन है, ठीक। तो शीना को किचन से जोड़ने वाला शब्द क्या है? इन। शीना की स्थिति कहाँ है? डायरेक्शन कहाँ है? प्लेस कहाँ है? किचन में है। तो शीना और किचन को जोड़ने वाले हैं इन। तो इन जो आपका शब्द है क्या हुआ? इन शब्द हुआ आपका प्रीपोजिशन, ठीक। परिभाषा आप डेफिनेशन नोट भी कर लीजिएगा इसमें। तो नेक्स्ट देखेंगे हम, तो एक नाउन का दूसरे नाउन और एक प्रोनाउन का दूसरे नाउन या प्रोनाउन से संबंध बताता है। इसके अलावा PREPOSITION और क्या काम करता है, देखिए PREPOSITION में ये तो हमने आपको बता दिया, Sheena was in the kitchen, ठीक। अब इसमें क्या है, it may join noun to a verb. क्या होता है कि ये जो PREPOSITION होता है ये नाउन को वर्ब से भी रिलेट करता है कुछ केसेस में। जैसे इसमें है she slipped off the stairs, she slipped off the stairs. इस वाक्य में स्लिप्ड को, स्लिप्ड को स्टेयर से रिलेट करने का काम क्या कर रहा है, ऑफ कर रहा है, ठीक। ओ डबल एफ है जो स्लिप्ड को स्टेयर्स का से कनेक्ट करने का काम कर रहा है। और देखिए it may join noun to a an adjective. ऊपर के उदाहरण में हमने बताया noun to noun, noun to pronoun के अलावा ये जो PREPOSITION शब्द हैं ये क्या करते हैं, नाउन को एडजेक्टिव से भी जोड़ने का काम करते हैं। जैसे we are proud of our country, ठीक। इसमें क्या है, देखिए प्राउड को कंट्री से जोड़ने का काम कौन कर रहा है, ऑफ, ऑफ कर रहा है, ठीक, ऑफ कर रहा है। तो ऑफ यहाँ पे क्या है, PREPOSITION है। तो क्या आपने देखा, तीन चीज़ें हैं कि जो PREPOSITION है वो एक नाउन या प्रोनाउन का संबंध दूसरे नाउन या प्रोनाउन से बताते हैं, ठीक। दूसरी बात कि ये नाउन को कभी-कभी वर्ब से भी रिलेट करते हैं, ठीक। जैसे स्लिप्ड है किससे, स्टेयर से रिलेट हुआ। अब ये है कि नाउन को कभी-कभी एडजेक्टिव से भी रिलेट करते हैं ये, जैसे हमने आपको ये बताया। चलिए कुछ नाउ, कुछ PREPOSITION के उदाहरण देखिए। एट है, इन है, ऑन है, ऑफ है, ऑफ है, थ्रू है, बिलो है, विद है, एक्सेट्रा। ये प्रीपोजिशंस के कुछ उदाहरण हैं। इसके अलावा बहुत से होते हैं, आपको मालूम भी होगा। फ्रॉम है, विद है, बाई है, अगेंस्ट है, बिटवीन है, ठीक। चलिए अच्छा, अगला क्या है कि द नाउन और pronoun used with the preposition is in the accusative case. कहने का मतलब ये है कि PREPOSITION के बाद होने वाला, आने वाला जो शब्द होता है वो उस, वो उस PREPOSITION का ऑब्जेक्ट होता है। अब जैसे इसमें है, क्या दिया हुआ है, इसमें है कि the book is on the table, तो ये जो PREPOSITION है इसका ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा, द टेबल हो जाएगा, ठीक। तो कहने का मतलब है द नाउन और pronoun used with the preposition is in the accusative case. Accusative case में ये होता है।
अब जैसे अगला है I did not talk to him, क्या लिखा है? I did not talk to him. तो अब इसमें क्या है, इसमें हिम जो है ये यूज़ किया गया है एक्यूजेटिव केस में, क्योंकि ये जो शब्द हैं ये हमने बताया आपको, ये हिम जो है ये टू का ऑब्जेक्ट है। प्रीपोजिशन के बाद आने वाला शब्द वह प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो कोई भी शब्द जो प्रीपोजिशन के बाद आएगा वो उस शब्द का ऑब्जेक्ट होगा, ठीक, ये समझना है आपको। चलिए ये देखा हमने, the book is on the table और I did not talk to him, दोनों में ऐसा ही है। तो जैसा हमने आपको बताया ही, प्रीपोजिशन के बाद आने वाला शब्द उसका ऑब्जेक्ट होता है। कभी-कभी क्या होता है, a preposition sometime may have more than one object. कभी-कभी एक से अधिक उस प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट होते हैं। जैसे ये वाक्य देखिए, I gave money to Ritu, ठीक, मैंने रितु को मनी दी, मनी दिया, एंड हर मद ब्रदर, उसके भाई को भी दिया। तो टू के बाद क्या आया है? टू के बाद रितु आया है और क्या आया है? हर ब्रदर आया है। तो दो ऑब्जेक्ट हो गए। टू प्रीपोजिशन के कितने ऑब्जेक्ट हो गए? ये पहला ऑब्जेक्ट हो गया और ये हर ब्रदर दूसरा ऑब्जेक्ट हो गया, ठीक। तो कहने का मतलब है कि कभी-कभी दो ऑब्जेक्ट भी हो जाते हैं प्रीपोजिशन के। अब नेक्स्ट में distribute the mangoes among the boys. Among के बाद क्या आया है? एमंग के बाद आपका आया है बॉयज़ आया है, और क्या आया है? और आया है गर्ल्स आया है। तो एमंग प्रीपोजिशन के कितने ऑब्जेक्ट हो गए? दो ऑब्जेक्ट हो गए, ठीक। नेक्स्ट देखिए, अब यह है कि कभी-कभी ये होता है कि जो एक पूरी पूरी क्लॉज होती है वो क्लॉज भी उस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो सकती है। जैसे देखिए, आई वाज प्लीज्ड विद, मैं I was pleased with, with क्या है? प्रीपोजिशन है। अब ये जितना ये शब्द है ये पूरा आया, what she did for me, with का ये ऑब्जेक्ट है। हम्म? अब इसमें पे अटेंशन टू, ठीक, टू, टू के बाद जितने शब्द आया है पूरा ये क्लॉज जो आई है ये पूरी क्लॉज है, ये प्रीपोजिशन टू का ऑब्जेक्ट है। चलिए और कौन-कौन सी चीज़ें हम, हम आपको बता रहे हैं। देखिए, adverb of time and place can also be the object of the preposition. तो एडवर्ब ऑफ टाइम भी हो सकता है ऑब्जेक्ट प्रीपोजिशन का, ठीक, और एडवर्ब ऑफ प्लेस भी हो सकता है। ये मतलब है कहने का। जैसे इसमें इस वाक्य में देखिए, I I don't like to go from here, मैं यहाँ से नहीं जाना चाहता। टू क्या है? प्रीपोजिशन है, तो इसका ऑब्जेक्ट ये है गो फ्रॉम here. तो हेयर क्या है? हेयर हमने बताया एडजेक्टिव, एडवर्ब ऑफ प्लेस है आपके, आपकी। तो टाइम को जो शो करे वो भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, और प्लेस को जो एडवर्ब शो करते हैं वो भी प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो सकता है। जैसे इसमें she had return by then, by लिखा है, ठीक, बाई क्या है, PREPOSITION है, तो इसका जो क्या होगा ऑब्जेक्ट, then. Then से क्या पता चल रहा है, समय पता चल रहा है, एडवर्ब ऑफ टाइम है, ये चीज़ है। तो बाई का ऑब्जेक्ट क्या है, then. नेक्स्ट रूल क्या है, when verbs are placed before the preposition other than to, they should gerund form except when they are used in infinitive form. देखिए नेक्स्ट रूल में बताया गया है, यदि PREPOSITION के बाद कोई वर्ब आ जाती है, ठीक, तो उस वर्ब को आईएनजी फॉर्म अथवा कहते हैं हम जीरंड फॉर्म में लिखेंगे। हम्म, सिक्स रूल नंबर के रूल्स में है। देखिए for example, I am confident of winning her love, मैं विश्वस्त हूँ, आश्वस्त हूँ इस बात का, कॉन्फिडेंस हूँ कि मैं उसका प्यार जीतने में कामयाब होऊँगा। हम्म? तो इसमें ऑफ क्या है, ऑफ आपका है PREPOSITION, और ऑफ के बाद विन माने जीतना आया है, ठीक, तो PREPOSITION के बाद जैसा बताया आपको जीरंड फॉर्म आएगी वर्ब की। अब नेक्स्ट में भी देख लीजिए, she does not believe in, she does not believe in आ गया, इन आ गया, इन के बाद वेस्टिंग टाइम, वेस्ट माने बर्बाद करना, बर्बाद करना वर्ब है, तो PREPOSITION के बाद अगर वर्ब आती है, जैसा कि रूल दिया है, when verbs are placed after preposition other than to, to के सिवाय, they should gerund form except when they are used in infinitive form, यानी इन्फिनिटिव फॉर्म में प्रयोग नहीं है टू के अलावा। अगर कुछ कोई वर्ब आती है, से फ्रॉम है, इन है, विद है, बाई है, इस तरह से करके कोई भी क्रिया आती, जो है PREPOSITION आता है और PREPOSITION के बाद कोई क्रिया आ जाती है, तो उस क्रिया को हम किस में लिखेंगे, आईएनजी फॉर्म में लिखेंगे। जैसा ये इसमें हुआ, इसमें, इसमें आपने देखा जैसे ऑफ के बाद क्या आया, विनिंग आया, ठीक, और इसी तरह क्या हुआ, इन के बाद क्या आया, वेस्टिंग आया, इनवेस्टिंग हो जाएगा। इसी तरह सी इंसिस्टेड ऑन, ऑन आ गया PREPOSITION, तो PREPOSITION के बाद जब आपका वर्ब आएगी तो क्या है, वर्ब में आईएनजी लगेगी, जीरंड फॉर्म में आएगी। नेक्स्ट में है कि PREPOSITION कुछ, अ, जो होती हैं वो क्या शो करती हैं, कुछ PREPOSITION शो करती हैं मूवमेंट और ट्रेवल को शो करती हैं, ठीक। जैसे आपकी ये है फ्रॉम, टू, एट, इन, ये क्या, इनसे क्या पता चल रहा है? इनसे ट्रेवल पता चलता है और मोमेंट, हमने बता रहे हैं आपको ट्रेवल और मोमेंट इन प्रीपोजिशन से पता चलता है। जैसे उदाहरण भी दिया हुआ है, we travel daily from Meerut to Delhi, हम डेली यात्रा करते हैं कहाँ? मेरठ से दिल्ली, दिल्ली तक की। तो फ्रॉम और टू ये किसकी हैं? ट्रेवल और मूवमेंट को शो करने वाली हैं। ये जितनी हैं जो हमने यहाँ पे लिख रखी हैं, देखिए अंडरलाइन करीब दिया है, हम्म? ये सारी आपको ट्रेवल और मूवमेंट के लिए ही प्रयोग करनी है, ठीक।
नेक्स्ट देखेंगे कि मोमेंट वाले कुछ और प्रीपोजिशन हैं, जैसे अराइव के बाद एट या इन लगेगा, ठीक। आप कहेंगे दे अराइव्ड इन इंडिया, वे भारत में पहुँचे। अराइव किसी कंट्री की बात हो तो आप लगेंगे, बड़ी जगह की बात के लिए तो आप इन लगाएँगे, ठीक। कोई छोटी जगह हो तो I arrived at Peter Bridge, B R I D G E bridge. Arrive भी मोशन को दिखाती है, मोमेंट को दिखाती है। अब इसमें है I go to bus stand late, तो अब to go, I go to bus station late, ठीक है। इसमें टू जो ये है वर्ब है टू, ये, ये भी मोशन के लिए प्रयोग होती है। गो के बाद भी टू आता है, ठीक, कहीं जा रहे हैं हम। लेकिन अगर होम की बात की जाए, जैसे इसको देखेंगे they went home by bus, हाँ, तो होम के बाद आप किसी प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं करेंगे, होम के बाद प्रीपोजिशन प्रयोग नहीं होगा, ठीक। अब जैसे गो के बाद होगा, गो के बाद टू आएगा। अब इसमें she return to her home late, students home के पहले टू का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक, हाउस के पहले टू का प्रयोग करेंगे। अच्छा, इसमें देखिए she return to her home, तो रिटर्न के बाद भी टू का प्रयोग या बिना विदाउट प्रीपोजिशन, रिटर्न के साथ क्या होगा, विदाउट PREPOSITION. जैसे इसमें सेंटेंस गलत लिखा है, she return to her home, तो रिटर्न टू नहीं होगा, ठीक, रिटर्न जो है के बाद विदाउट PREPOSITION का प्रयोग होगा अगर होम का प्रयोग हुआ है तो, ठीक है। होम का प्रयोग होने पर रिटर्न के बाद से बाद PREPOSITION का प्रयोग नहीं करेंगे।
तो इसमें इसमें सेंटेंस में क्या है, इसमें इसमें आप नहीं लगाना है टू, और रिटर्न, रिटर्न के बाद भी टू नहीं लगाना है। चलिए एबव और ओवर का प्रयोग देखेंगे। एबव और ओवर दोनों का ही अर्थ होता है हायर देन, ऊपर के लिए होता है, ठीक, उस चीज़ से ऊपर स्थित होने पर। Water is above dangerous level, ठीक है, डेंजर लेवल। अब इसमें over, but over can also mean covering on the other side, तो दोनों का अर्थ होगा ऊपर के लिए होता है, ठीक, हायर देन ऊपर के लिए होता है। लेकिन ओवर का प्रयोग किसी चीज़ को पूरी तरह से ढकने के लिए भी होता है। इसमें ये बताया गया है, देखिए ओवर आया ना, ओवर का मतलब पूरी तरह से किसी चीज़ को ढकना हो, ठीक, तो उसके लिए भी ओवर का प्रयोग करेंगे। जैसे उदाहरण में देखिए, there is a bridge over the river, the river छूट गया है तो पुल है जो एक तरफ से दूसरी तरफ जाता है नदी के, ठीक, तो उसके लिए ओवर का प्रयोग होगा। We put a sheet over his body, अब उसकी पूरे पूरे चीज़ को कवर करने के लिए भी ओवर का प्रयोग होता है। From one side to other side, एक तरफ से दूसरी तरफ के लिए भी ओवर का प्रयोग होगा और ढकने के लिए भी ओवर का प्रयोग होगा, ठीक, जैसे दोनों उदाहरणों से में दिया हुआ है। He has friends all over the world, मतलब पूरा तरह से पूरे दुनिया में जो है उसके दोस्त हैं, पूरी दुनिया को कवर करने के लिए ऑल ओवर दिया हुआ है, ठीक। हाँ, एबव और ओवर का दोनों का प्रयोग हायर देन यानी कि ऊंचाई के लिए होता है, ऊपर के लिए होता है, ठीक। लेकिन ओवर का प्रयोग ढकने के लिए, एक तरफ से दूसरी तरफ के लिए, from one side to the other side और या and in every part of the region, इसके लिए भी होता है। नेक्स्ट में देखेंगे नीचे के लिए किसका प्रयोग होता है। देखिए नीचे के लिए अंडर, बिलो और बीनीथ का प्रयोग, इन दो तीनों का प्रयोग नीचे के लिए करते हैं, ठीक। अब क्या है, बिलो और अंडर मीन लोअर देन, नीचे के लिए किसी चीज़ से थोड़ा सा नीचे के लिए बिलो और अंडर का प्रयोग होगा, करेंगे, ठीक। लेकिन but under can indicate contact, मतलब किसी अंडर कोई, कोई चीज़ किसी चीज़ के नीचे हो और सतह से जुड़ी हुई हो, उसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, अंडर से, अंडर का। She kept money under the bed, अब बेड और पैसा एक दूसरे के कांटेक्ट में है, ठीक। अब जैसे उसने रखा पैसा बेड के नीचे रखा, बेड और पैसा का कांटेक्ट है, उसके लिए अंडर का प्रयोग हुआ है, ठीक। अब इसमें है the old man was crushed under the car. Car और ओल्ड मैन इनका कांटेक्ट है नीचे, एक चीज़ दूसरी चीज़ के नीचे है और दूसरी चीज़ जो है उसके कांटेक्ट में है उसके, तो इसमें किसका प्रयोग होगा? अंडर का होगा। अगला क्या है, देखिए बेलो के विषय में देखिए, however below is used when there is a space between the two, दो चीज़ों के बीच में गैप हो जब, तो वहाँ आप बेलो का प्रयोग करेंगे, ठीक है। रैंक वाटर लेवल के लिए आप कर सकते हैं बेलो का प्रयोग, ठीक है, रैंक के लिए भी हो जाता है। दे लिव बिलो अस, ठीक, इस तरह से। Under can mean junior in rank, rank के लिए अंडर का प्रयोग भी हो जाएगा। ही इज अंडर मी, वह मेरे अधीनस्थ है, मतलब ये। वी लिव नेक्स्ट जो है वो बीनीथ का भी प्रयोग हमने आपको बताया था, बिलो और अंडर और बीनीथ। बीनीथ का प्रयोग भी वही अर्थ वही है जो अंडर का होता है, लेकिन इसका प्रयोग एब्स्ट्रैक्ट के लिए होता है, जी मतलब अमूर्त चीज़ों के लिए इसका प्रयोग होता है, ठीक, अमूर्त जिसको हम महसूस कर सकते हैं, ठीक। अब जैसे इसको उदाहरण समझें, he would think it beneath him to do such a small work, इस तरह से। नेक्स्ट में टाइम और डेट के लिए पार्ट्स ऑफ द डे के लिए एट का प्रयोग करेंगे, जैसे कि एट डस्क। एट डस्क का मतलब धूल, गोधूलि वेला, मतलब कहते हैं ना शुद्ध हिंदी में, जैसे जहाँ जब सुबह शाम का समय मिलता है तो उसको कहेंगे डस्क। एट नून ये भी पार्ट ऑफ द डे है। डॉन सुबह का समय है, जब बिल्कुल सूरज सवेरा हो रहा हो। At midnight parts of day के लिए आप एट का प्रयोग करेंगे, पार्ट्स ऑफ डे। सुबह दोपहर शाम तो होती है, इसके अलावा इन इनके अलावा भी और दिन के पार्ट होते हैं, parts of the day, morning afternoon evening के अलावा जैसे मिडनाइट है, मिड डे है, डस्क है, एट नून है, हम्म, तो आप इनके साथ किसका प्रयोग करेंगे? एट का प्रयोग होगा। इसके अलावा एट का प्रयोग और क्या बताया गया है इसमें? एट बताया है at night, at six, at seven thirty, इनका प्रयोग होगा।
इसमें देखिए मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग, जो तीन दिन के पार्ट हो, मेन होते हैं, इनके लिए तो इन का प्रयोग करेंगे, बाकी के लिए जो हमने आपको बताया वो एट का प्रयोग करना है, ठीक। जैसे we left on the evening of the six at P M, P M A M के साथ आप एट का प्रयोग करेंगे। We left in the evening, evening morning के साथ किसका प्रयोग करेंगे? इन का प्रयोग करेंगे। हाँ। अब देखिए ऑन टाइम क्या होगा, इन टाइम क्या होगा, इन गुड टाइम, इनका यूज़ देखेंगे। ऑन टाइम का मतलब होता है कि at the arrange time, train on time है, मतलब बिल्कुल सही समय पर है। जिस समय पाँच बज के सैंतालीस मिनट है तो पाँच बज के सैंतालीस मिनट पर ही है। ऑन टाइम पहुँचो मतलब बिल्कुल जो टाइम अरेंज किया गया है उसी पर, ना, ना तो पहले ना तो बाद में। The train is running on time, ठीक। और क्या इन टाइम हो, इन, इन टाइम का क्या अर्थ होगा? अब इन टाइम का मतलब है कि not late, passenger should be in time, मतलब समय के अंतर्गत, उसी समय के अंदर। Passenger should be in time for their train, passengers को, यात्रियों को उस समय ट्रेन के समय के अंदर ही आ जाना चाहिए। अगला है इन गुड टाइम क्या है? With comfortable margin. I arrived at the theatre in good time. In good time का मतलब वो समय जब हम आराम से अपना काम कर सकते थे, तो थिएटर में हम बहुत आराम से उसी समय समय अंतराल में पहुँच गए, ठीक है, आराम से समय में पहुँच गए। तो चलिए हमने आपको PREPOSITION बताया, फट क्विक रिवीजन कर लेंगे। प्रीपोजिशन क्या है? प्रीपोजिशन वो शब्द हैं जो एक नाउन का दूसरे नाउन से संबंध बताते हैं, बताते हैं। और प्रीपोजिशन क्या बताते हैं? दिशा बताते हैं, तरीका बताते हैं और स्थान का के बारे में जानकारी देते हैं, ठीक। प्रीपोजिशन एक नाउन को, नाउन या प्रोनाउन को दूसरे नाउन या प्रोनाउन से जोड़ते हैं, ये बताया हमने आपको। और क्या है? प्रीपोजिशन कभी नाउन को वर्ब से भी जोड़ते हैं, जैसे उदाहरण है दिया हुआ है। और क्या, प्रीपोजिशन कभी-कभी जो है नाउन को एडजेक्टिव से भी जोड़ते हैं। इसके अलावा कुछ प्रीपोजिशन के उदाहरण भी दिए हैं, एट, इन, ऑन और बहुत सारे हैं। प्रीपोजिशन के बाद आने वाला शब्द उस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट होता है, ये बताया हमने आपको। हम्म, और कभी-कभी प्रीपोजिशन के दो ऑब्जेक्ट भी होते हैं, जैसे I gave money to Ritu भी हो गई और हर ब्रदर भी हो गई, ठीक। और ये बताया कि प्रीपोजिशन के बाद कभी-कभी क्लॉज पूरा आ जाता है, वो भी उसका ऑब्जेक्ट होता है। PREPOSITION के बाद एडवर्ब ऑफ टाइम और प्लेस का भी प्रयोग होता है, ये भी बताया हमने आपको, ठीक। और नेक्स्ट क्या बताया हमने आपको? आपको बताया हमने एट का प्रयोग, ठीक। एट का प्रयोग मोमेंट के लिए, इतने सारे जो हमने आपको बताया गति के लिए, from, to, at, in, by, on, into, on to, off, इनका प्रयोग होता है गति के लिए। अराइव्ड इन कहीं बड़ी जगह के लिए होता है, अराइव्ड एट छोटी जगह से कहीं पहुंचने के लिए होता है, ठीक। रीच के बाद कोई PREPOSITION का प्रयोग नहीं करेंगे। होम भी बिना PREPOSITION के यूज़ होगा, ठीक। रिटर्न के साथ अगर होम लगा है तब भी वहाँ PREPOSITION का प्रयोग नहीं होगा। एबव बताया, ओवर बताया, दोनों का प्रयोग किसके लिए होता है? थोड़ी ऊंचाई के लिए होता है, हम्म, ऊंचाई पर। पंखा मेरे सर के ऊपर चल रहा है तो इसमें प्रयोग होगा आपका एबव। ओवर का प्रयोग भी ऊपर के लिए होता है। ओवर का प्रयोग किसी चीज़ को कवर करने के लिए भी होता है, एक तरफ से दूसरी तरफ के लिए भी होता है, ये बताया हमने आपको। अंडर, अंडर नीचे के लिए प्रयोग होता है, बिलो, बिलो भी नीचे के लिए प्रयोग होता है, लेकिन जब सतह से जुड़ा हुआ हो तो अंडर का प्रयोग करेंगे, हम्म, बिलो का, ठीक है। इस तरह से चीज़ें बताई। बीनीथ का प्रयोग भी होता है नीचे के लिए, लेकिन ये अमूर्त रूप में होता है। इसके अलावा एट का प्रयोग बताया आपको, ए एम पी एम के साथ किसका प्रयोग करेंगे, पार्ट्स ऑफ द डे के साथ किसका प्रयोग करेंगे, एट का प्रयोग करेंगे। और ऑन टाइम समय पर बिल्कुल हो, इन टाइम उस समय के अंतर्गत हो, इन गुड टाइम, टाइम का एक मार्जिन लेके जैसे आप पहुंच गए कहीं पर, ठीक, आपके पास पर्याप्त समय है, तो we reached in good time, मतलब क्या कि आराम से हमारे पास समय है। चलिए प्यारे प्यारे विद्यार्थियों, हमने ये कुछ कुछ आपको PREPOSITION के विषय में बताया। आशा करते हैं कुछ इसमें से आपने ज़रूर महत्वपूर्ण चीज़ सीखी होगी। अगर कोई भी चीज़ इंग्लिश में जैसे ग्रामर की आपको आती है फिर भी आप वीडियो देखिए, और जिन स्टूडेंट को इंग्लिश सीखनी है, फाउंडेशन सीखना है, तो जनरल चीज़ें थोड़ी-थोड़ी हम बता रहे हैं, हम और नई नई चीज़ें भी लेके आएंगे। बस ये है कि आप थोड़ा चैनल को प्रमोट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलेंगे, नमस्कार।